Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज हम बनाएँगे बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लंच या डिनर रेसिपी। तो अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई करें। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कुकर को गर्म कर लिया है। इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। हींग ऐड करने से बच्चों का digestion अच्छा रहता है तो ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। एक से दो करी पत्ते ऐड करेंगे। करी पत्ता भी बच्चों के digestion के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें थोड़ी सी प्याज को बारीक काट कर ऐड करेंगे। एक लहसुन की कली को बारीक काट कर ऐड करेंगे। आप चाहें तो प्याज और लहसुन को अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सर्दियों या बरसात में बना रहे हैं तो ज़रूर ऐड करें। अब हम प्याज को कलर चेंज होने तक भूनेंगे। इसको हमें ब्राउन नहीं करना है। जैसे ही प्याज भुन जाएगी, इसमें एक बड़ी चम्मच के करीब साफ किया हुआ दलिया या ब्रोकन व्हीट ऐड करेंगे। इसे हमको ओकेजनली चलाते हुए खुशबू आने तक रोस्ट करना है। जब तक दलिया रोस्ट हो रहा है, हम एक बोल में एक चम्मच के करीब मूंग की दाल लेंगे। इसे हम पानी से एक से दो बार साफ कर लेंगे। जैसे ही दलिया रोस्ट हो जाएगा, इसमें धुली हुई मूंग की दाल को ऐड करेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो नमक अवॉइड करें। बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी आने तक पकाएँगे, क्योंकि दलिया पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लेता है। चार से पाँच सीटी में दलिया और दाल अच्छे से पक जाएँगे। आप चाहें तो स्पून की हेल्प से चेक कर लें कि अच्छे से पक गया है या नहीं। आखिर में हम इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, या ऑप्शनल है, अगर डिनर में बना रहे हैं तो ना डालें और लंच में बना रहे हैं तो ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको आप हल्का गर्म बच्चे को खिलाएँ और छोटे बच्चों के लिए आप चाहें तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।